अगर आप किसी को एक बार माफ करते हो तो आप समझदार हो अगर आप उस वैक्ति को दूसरी बार भी माफ करते हो तो बहुती नरम दिल हो लेकिन आप उस वैक्ति को तीसरी बार माफ करते हो तो आप दुनिया के सबसे बड़े बेवकुफ हो जीवन की सबसे महंगी चीज है आपका वर्तमान जो एक बार चला जाए तो फिर पूरी दुनिया के संपत्ति देख कर भी उसे हम खरीद नहीं सकते हमें हमारे विचार ही बनाते है इसलिए सब्दों पर नहीं अपनी सोच पर ध्यान दो विचार हमेशा जिन्दा रहते है धर्ती पर जिस परकार मोसम में बदलाव आता है उसी परकार जीवन में सुक दुख आता जाता रहता है बुराई तो तुम्हें हजारों के भीड में भी ढूंड लेगी ठीक उसी परकार जैसे गायों की जूंड में बचडा अपनी मा को ढूंड लेता है परंतु जो बंसी वाले को दिल से मानता है वह बुराई में भी अच्छाई को ढून लेता है जाद हसने और बोलने वाला वैक्ती अगर चुप हो जाए तो समझ लेना चाहिए कि वह भीतर से तूट चुका है कभी भी सुयम पर घमंड मत करना पत्थर भी भारी होकर पानी में अपना वजूद खो देता है अगर इस्वर तुम्हें जादा परतिक्छा करबा रही है तो हो सकता है जितना तुमने मांगा है उससे वो कहीं जादा देने वाले है अरे गुजड जाएगा ये दौर भी जरा सब्रतो कर खुसियां ही नहीं रुकी तो गम की क्या उकात है जब मन परिसान हो तब कुछ मत किया करू बसांके बंद कर स्री कृष्ण का नाम लिया करू बुद्धी से पैसा कमाया जा सकता है परंतु पैसे से बुद्धी नहीं खड़ी दी जा सकती सब अपना सा लगता है सिर्फ बातों से औरों के लिए जीते थे तो किसी को सिकायत नहीं थी थोड़ा सा अपने लिए क्या सोचा जमाना दुस्मन बन गया जिंदगी का तजुर्बा कि छोटा आदमी बड़े मौके पर काम आ सकता है और बड़ा आदम चोटी सी बात पर आउकाद दिखा देता है कोई भी आपके हाथ से तो छेन सकता है लेकिन आपके भागी से नहीं जिंदगी में आगे बढ़ना है तो सहारों पर नहीं खुद पर यकीन करना सीखो धरवाजे छोटे ही रहने दो अपने मकान के जो जुप कर गया समझो वही अपना है इस स्वर में आसता है तो मुश्किलों में भी रास्ता है जो ज्यानी होता है उसे समझाया जा सकता है जो अज्यानी होता है उसे भी समझाया जा सकता है परन्तु जो अभिमानी होता है उसे कोई नहीं समझा सकता उसे सिर्फ वक्त ही समझाता है अरे कैसे करू भर तो जुबान सब की मीटी हो जाती है जितने सचे रहोगे उतने ही अकेले रहोगे जब भी जिन्दगी आपको रुला दे तो समझ लेना जिन्दगी आपको रुला नहीं रही आपको सिखा रही है मतलब की बात तू सब समझ लेते हैं लेकिन बात का मतलब बहुती कम लोग समझ पाते हैं किसी पर जादे नराज होने से बहतर है कि अपने जीवन में उसकी एहमियत कम कर दू सब कुछ जानते हुए भी अगर आप गलत को गलत नहीं कह सकते तो आप अपने हक के लिए भी नहीं लड़ सकते खुस रहना चाहिए बाकी तो सब चलता रहेगा कोई भी अपना बिछडता रहेगा तो कोई पराया मिलता रहेगा कोई भी रिस्तेदारी एक हिस्सेदारी से नहीं दोनों की भागीदारी से चलता है जो इंसान आपके दुख में अपनी खुसी भूल जाए उस इंसान से जादा आपका अपना कोई नहीं हो सकता जिंदगी में धीरे चल कर कभी भी नहीं रुके तो यकीन मानिए आप सबसे तेज चल रहे हैं आपकिसी वेक्ती को भर्षों में इतना नहीं जान सकते जितना की एक बार उसे करोध की स्तिती में देखकर जान सकते हैं जब लोग रास्ता अलग करने का फैसला करते हैं तो सबसे पहले बातचीत करना कम कर देते हैं गल्ती हर इंसान से होती है, लेकिन गल्ती सुधारता वही इंसान है जो साफ दिल का होता है, और रिस्तों को खोना नहीं चाहता, क्रोध बुरा होता है, लेकिन जहां जवरत है वहां दिखाना भी चाहिए, नहीं तो गल्त करने वालों को एहसास ही नहीं होगा, कि वो गल्त क और वो आपके साथ हमेशा वैसा ही बैवार करता रहेगा अनुभव कहता है कि किसी एक पर पूरा भरोसा करके देखिए आपको वहे इंसान किसी पर भरोसा ना करने का सबक सिखाएगा एक बात बिलकुल सच है कि नए लोगों के साथ हम चाहे कितने भी खुस हो लेकिन जब व ही आद आते हैं तोड कर जोड लो हर चीज दुनिया में हर चीज की मरमत हो सकती है सिवाए विश्वास के एक बार विश्वास तूट जाए तो कभी वापस नहीं जुड़ता सच्चा सनेह करने वाला केबल आपको बुरा बोल सकता है कभी आपका बुरा नहीं कर सकता क्यों चालाकी करने वाले नहीं जीवन भर खुश रहना है तो खुद को ऐसा बना लो कि कोई आपके साथ हो या ना हो आपको किसी चीज का दुख नहीं होना चाहिए इंसान इसलिए अकेला हो जाता है क्योंकि अपनों को छोड़ने की सला गहरों से लेता है जमीन अच्छी हो खाद अच्छा हो परंतु अगर पानी खारा हो तो फूल खिलते नहीं भाव अच्छे हो करम भी अच्छे हो मगर वानी खराब हो तो संबंध कभी टिकते नहीं अपना इमान और धर्म बेचकर कमाया गया धन अपने किसी काम का नहीं होता अंत में उसका त्याग करें आपके लिए यही उत्तम है रात जितनी काली होती है तारे उतने ही चमकीले होते हैं दुख जितना गहरा होता है इस्वर उतना ही करीब होता है कभी उसको नजरंदाज ना करो जो तुमारी बहुत परवाह करता हो वरना किसी दिन तुम्हे एहसास होगा कि पत्थर जमा करते हुए तुमने हीरा गवा दिया जितना आप जिंदगी में व्यस्त रहोगे उतना ही देखना मस्त रहोगे बात कड़वी है, वगर सत्ती है जौरत परने पर लोग बिना रिस्ते के रिस्ते बना लेते हैं और जौरत खत्म होने के बाद बने हुए रिस्तों से भी मुह मोड लेते हैं जिंदगी में मित्र और चित्र अगर दिल से बनाओगे तो उनके रंग जरूर निखर के आएंगे जो समझ ना सके उसके साथ समझोता ना करो इससे अच्छा अकेले रहो कम से कम सुकून इस बात का रहेगा कि कोई है ही नहीं तो समझेगा कौँ आज का लोग दिल से दी हुई इज़त से खुस नहीं होती दिखावी की चापलूसी करने वालों से गर्ब महसूस करते हैं विस्पास करें परंतु मा और इस्वर के सिबा किसी पर नहीं लुट जाने के बाद चाहे कसूर किसी का भी हो रूठ जाने के बाद कसूर चाहे किसी का भी हो बात वही सुरू करता है जो बेहद प्रेम करता है भले ही जिंदगी में अकेले रह लेना लेकिन जबरदस्ती किसी से रिस्ता निभाने की जिद मत करना अगर आस्मान वाले के साथ आपका रिस्ता अच्छा है तो जमीन वाले आपका कुछ नहीं बिगार सकते सापों के दाथ में, बिच्छो के डंक में और इंसान के मन में कितना जहर भरा है कोई नहीं बता सकता इनसे हमिशा साबधान रहे सत्ती को सिद्ध करने के लिए किसी भी जिद करने की जोरत नहीं क्योंकि सत्ती खुद सही समय पर स्वैम सिद्ध हो जाता है जिन्दगी में दो चीजों का कभी घमंड मत करना पैसा और सूरत गरीबी आते देर नहीं लगती और चहरा किसी हादसे में बदलते जरावी वक्त नहीं लगता प्रेम से भरी हुई आँखे और सरधा से जुखा हुआ सर सहयोग करते हुए हाथ सनमार्ग पर चलते हुए पै और सत्य से जुड़ी हुई जीव इस्वर की पसंदिदा चीजे हैं अगर आप सही हो तो गुस्सा होने की आपको जवरत ही नहीं है पर अगर आप गलत हो तो आपको गुस्सा होने का हक ही नहीं है धोके में जीने से अच्छा है अकेली जीओ, सुकून से जीओ अपने आप पर भरोसा रखो तुम्हारा किस्सा एक दिन जरूर कहानी बनेगा मजाक और पैसा, सोच समझ कर उराना चाहिए संगर से जीवन है, इस से डरना नहीं, लरना सीखो एक बार नींद तूटेगी तूचलेगा लेकिन कभी अपने सपने मत तूटने देना आप कितने भी बड़े बन जाएंगे यदि आपके अंदर इंसानियत नहीं है तो सब बेकार है जो करना है, खुद करना वक्त के भरोसे बैठने से भी धोखा मिल सकता है जिन्दगी का एक उसूल बनाओ कि तुम्हारे इज़त जो नहीं करता उसके पास कभी नहीं जाना क्योंकि जीवन में क्या होगा या तो कुछ अच्छा होगा या बढ़ा होगा जो भी होगा हमारे कर्मों कहीं फल होगा जिस परकार दिया तेल के बिना नहीं जल सकता इसी परकार मनुस्य भगवान की किरपा दृष्टी के बिना जीवन में सफल नहीं हो सकता जीवन में कोई भी काम करने से पहले एक बार भगवान का स्मरन करना जरूरी है कि मैं जो करने जा रहा हूँ वो भगवान को स्विकार होगा या नहीं ऐसा करने से आप जीवन में कोई गलत काम नहीं करेंगे किसी का भला नहीं कर सकती तो बुरा भी मत करो यदि सम्मान नहीं कर सकती तो बेवजह अपमान भी मत करो तुम जिसकी जितनी परवाह करोगे अतनी तकलीब